Jalore जिले के Ramsin Thana इलाके के मांडोली गांव में एक किराना व्यापारी की हत्या को दो सप्ताह बीत जाने के बाद भी पुलिस के हाथ फिलहाल खाली हैं, लेकिन लोगों का आक्रोश बढ़ रहा है। आक्रोश बढ़ने के साथ ही लोगों में चिंता है कि हत्यारे पकड़े नहीं जा रहे हैं। ऐसे में आमजन यानी कि इलाके के लोग सुरक्षित हैं या नहीं। रामसीन में आज इसी मामले को लेकर धरना प्रदर्शन का आयोजन किया गया। लोगों ने विरोध जताया और रामसीन के आपेश्वर मंदिर से पुलिस थाना रामसीन तक पैदल मार्च निकाल के बाजार बंद रखे गए। रामसीन जो कि एक बड़ा कस्बा है और शिव मंदिर के लिए प्रसिद्ध है, वहाँ पूर्णतया बंद के कारण लोगों को परेशानी भी हुई। मामला कुछ यूं है कि मांडोली गांव है रामसीन के पास, वहाँ किराना व्यवसायी Ganpat Singh की हत्या कर दी गई और उस मामले में पुलिस का कहना है कुछ सबूत जुटे हैं, कुछ लोगों पे शक सुबह भी हैं, लेकिन फिलहाल तक आरोपी हत्थे नहीं चढ़े, नामजद ही नहीं हो पाए हैं। क्या कारण रहा है इस मर्डर का, इस blind murder का, यह तमाम चीज़ें जो है उसको लेके आज जो धरना प्रदर्शन प्रस्तावित था उसके बाद लोग जिस संख्या में जुटे, हजारों की संख्या में, उससे लगता है कि आक्रोश जो है वो गहरा है। आसपास के लोग भी आए हैं और पुलिस की नाकामी के खिलाफ एक बड़ा प्रदर्शन किया और ठोस कार्रवाई किए जाने की मांग की गई है। साथ ही मुख्यमंत्री के नाम भेजे गए ज्ञापन में न केवल आरोपियों को जल्द से जल्द गिरफ्तार करने की मांग की गई है, बल्कि इस मामले में इन्वेस्टिगेशन के वे को भी थोड़ा टेक्निकल करने की, यानी कि फोरेंसिक और डीएनए लैब्स को इन्वॉल्व करके मुख्यालय से टीम बुला करके जांच की मांग की गई है। आपको ध्यान होगा, हम पहले भी इस मामले में बता चुके हैं कि Ramsin Thana क्षेत्र में Ganpat Singh पुत्र राण सिंह की नृशंस हत्या कर दी गई थी। दो सप्ताह बीतने के बाद भी अभी तक इस मामले में कोई भी बड़ा क्लू जो है वो पुलिस के हाथ नहीं लगा है, गिरफ्तारी नहीं हुई है, आरोपी नामजद नहीं हुए हैं। और पुलिस का कहना है कि उनका जो इन्वेस्टिगेशन है वो प्रॉपर तरीके से चल रहा है और आरोपी पकड़ लिए जाएंगे। इनके लिए अलग अलग टीमें गठित की गई हैं। लेकिन लोग पीड़ित परिवार को न्याय दिलाने के साथ ही क्या इस इलाके में लॉ एंड ऑर्डर उसी तरह मेंटेन है जैसा सरकार दावा कर रही है, उसकी मांग करते हुए सर्व समाज के लोगों ने, Jalore और सिरोही जिले के जो लोग आए उन्होंने निष्पक्ष और त्वरित जांच की मांग की है। साथ ही जांच में उच्च तकनीकी उपकरण व फोरेंसिक विशेषज्ञता का उपयोग लेने की मांग करते हुए मुख्यालय से विशेष टीम बुला के जांच की मांग की है। और लोगों ने यह चेतावनी भी दी है कि अगर मामले का सात दिनों के भीतर खुलासा नहीं किया गया तो जिला स्तर पर धरना प्रदर्शन किया जाएगा और इसकी जिम्मेदारी भी प्रशासन की रहेगी इसी तरह से। और पुलिस ने इस मामले में जब ज्ञापन सौंपा गया तो पुलिस का यह कहना है कि दस दिन में इस मामले का खुलासा कर लिया जाएगा, जांच में तेजी भी लाई जाएगी। यहाँ पे बाग सिंह, चंद्रवीर सिंह, हितेंद्र सिंह, सुरेंद्र सिंह, शेर सिंह, व्यापार मंडल के अध्यक्ष श्याम मोदी, दिलीप सिंह माडानी, सिरोही करनी सेना के अध्यक्ष नारायण सिंह बागसीन, किसान नेता सुजान सिंह, गुमान सिंह देवड़ा, गोविंद पाल सिंह समेत कई लोगों ने जो है वो संबोधित किया और त्वरित कार्रवाई की मांग की है।
आज से चौदह दिन पहले भाई Ganpat Singh जी मोंडोली की हत्या हुई थी। उस हत्या को लेकर हम आज हज़ारों की तादाद में राजपूत व छत्तीस कौम आपेश्वर महादेव जी में इकट्ठे हुए। वहाँ से हज़ारों की तादाद में हमने थाने का घेराव किया। आज हमारे को एडिशनल एसपी साहब ने आश्वस्त किए, हमारे से पूरी छत्तीस कौम से उन्होंने टाइम मांगा है दस दिन का। दस दिन के भीतर के अंदर अंदर उन्होंने कहा है पुलिस प्रशासन ने कि हम इसका पर्दाफाश कर देंगे। आरोपी हमारे बहुत ही नज़दीक है। आज हम आपको थोड़ा बहुत जो भी हिंट नहीं बता पा रहे हैं, बाकी दस दिन का हमारे को टाइम दीजिए। छत्तीस कौम से आपसे हमारी बात हुई है, उन्होंने कहा दस दिन के भीतर भीतर हम इसको आरोपी को गिरफ्तार कर लेंगे। ये हमारी बात हुई है और हज़ारों तादाद की संख्या में छत्तीस कौम से पधारे और भाई Ganpat Singh का लोगों ने साथ दिया इस धरने में। उनका सबके हम ऋणी हैं, आभारी हैं और इसी तरह से छत्तीस कौम से हमारे को साथ की संभावना है।
Ganpat Singh जी मांडोली की जो हत्या के लेके आज जो सतीश कोम के द्वारा जो Ramsin थाने के आगे धरना दिया गया है, वो एक दिवसीय पुलिस प्रशासन को चेतावनी के लिए यही दस, हमने सात दिन का टाइम दिया था, मगर पुलिस प्रशासन ने दस दिन टाइम लिया है और दस दिन के अंदर अंदर इस जो हत्याकांड में आरोपी नहीं गिरफ्तार किए, ग्यारहवें दिन जो प्रदेश भर के करनी सैनिक और समस्त सतीश कोम के लोग jalore जिला कलेक्टर पर धरना देंगे, जिसकी शासन प्रशासन की जिम्मेदारी रहेगी।
हम पुलिस प्रशासन को हमारे जितने भी बड़े बुजुर्गों के साथ मिलकर हमने जो अब आज थाने का घेराव किया, पुलिस को अल्टीमेटम दिया है, अगर 10 दिन के अंदर अंदर इसको, इस राज को नहीं खोला, अन्यथा हम ग्यारहवें दिन जिला प्रशासन, जिला कलेक्टर के आगे धरना प्रदर्शन करेंगे और उसमें राजपूत समाज के क्षत्रिय कौम के जितने भी संगठन हैं उसको साथ में लेकर, छत्तीस कौम को साथ में लेकर बड़ा धरना और बड़ा उग्र प्रदर्शन होगा और उसकी समस्त जिम्मेदारी प्रशासन की होगी। अगर ग्यारहवें दिन पुलिस नहीं खोलेगी तो पूरे Rajasthan और पूरे भारतवर्ष से क्षत्रियों को आह्वान किया जाएगा और लोगों को बुलाया जाएगा और बड़ा उग्र आंदोलन किया जाएगा।
तो ये बनाई गई है कि एडिशनल एसपी साहब के आश्वासन पे और एसपी साहब के आश्वासन पे दस एक दिन और लिए और कोशिश पुलिस वाले कर रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। परंतु अब कहाँ वो ये उलझी हुई चीज़ का पता लगाने में थोड़ा टाइम है। नेता लोग हमारी मदद नहीं कर रहे हैं, सीधी सी बात है।
किसी पार्टी की ओर से अभी तक
एक नारायण सिंह जी ने एक बार तो थोड़ी छूट ली थी हमारी और किसी ने नहीं ली।
कोई एमएलए, एमपी साहब?
नहीं, एमएलए एमपी साहब कोई किसी ने।
उनके गाँव के भी एमएलए हैं।
हाँ, उन एक एक तो एमएलए उनके गांव का ही है, उन्होंने भी नहीं ली। बात ये है। और अब एक बच्चा है छोटा, उसका क्या हाल होगा।
आज श्री Ganpat Singh जी हत्याकांड मांडोली को लेके राजपूत समाज के मुखिया और आमजन द्वारा एक ज्ञापन हमको दिया है, जिसमें इस blind murder की तफ्तीश के बारे में उन्होंने अब तक की प्रगति से हमने अवगत करा दिया है। और हमारा भी पुलिस की सभी टीमें इसमें गहनता से लगी हुई है। टेक्निकल टीमें हो चाहे मैनुअली वर्क हो हमारा चल रहा है और सभी हम अधिकारी भी इसी में लगे हुए हैं और हम उम्मीद है कि कुछ लाइन पे हमारा काम चल रहा है और हम जल्दी ही किसी नतीजे पहुंच के और इस केस का खुलासा कर देंगे।